Hello everyone, it's your biology educator Nikita Shukla. Welcome to this channel. बहुत बहुत स्वागत है बच्चा पार्टी आप लोग का। और आज हम लेके आए हैं बहुत ही खास वीडियो, क्योंकि आप लोग की डेट शीट आ चुकी है और अब एक अच्छा सा तगड़ा सा एक प्लान चाहिए, क्योंकि प्लानिंग नहीं है तो फिर आगे आप कैसे बढ़ोगे। सो 45 डेज़ का आज हम आपको स्ट्रैटेजी बताने वाले हैं कि क्या वो चीज़ें हैं जो अगर आप फॉलो करोगे तो आप कम टाइम दोगे फिर भी आपका अल्टीमेट रिजल्ट अच्छा आएगा। क्यों हम कम टाइम की बात करें? क्योंकि हम सबको ही पता है कि आपने चाहे जितनी अच्छी पढ़ाई की हो, लेकिन अब आपके पास टाइम की स्कार्सिटी सच में आएगी। पूरा साल तो तुम लोग सिर्फ बहाने मारते हो, but right now actually time की कमी अब आपके पास होनी शुरू हो जाएगी। तो आपको quality quantity in short time ये मैनेज करना, ये बैलेंस करना एक बहुत ही बड़ा हेक्टिक टास्क हो जाता है, क्योंकि आपको हर सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंस देना होता है। एट द सेम टाइम इस टाइम पे आपको हिंदी, इंग्लिश, आपके जो ऑप्शनल सब्जेक्ट्स हैं उन्हें भी आपको उतना ही ध्यान देना पड़ेगा। सो, आपका ये वीडियो आपके लिए ज़रूर हेल्प करने वाली है। देखो, जो स्ट्रैटेजी है वो डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट के लिए आपकी थोड़ी सी डिफर करती है और वो करेगी, लेकिन कुछ कॉमन ग्राउंड हैं जो हर किसी को, हर किसी को अपनी स्ट्रेटजी में फॉलो रखना चाहिए। उन्हीं चीज़ों को हम टच करेंगे। और आइए हम लोग शुरू करते हैं विदाउट फर्दर डिले। और हाँ, मोस्ट इंपॉर्टेंटली मैंने तुम लोग के लास्ट वीडियो पे कमेंट पढ़ा है आ, कि मैम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक की लिस्ट बता दो, क्या क्या टॉपिक हैं इंपॉर्टेंट हैं, वो हम जल्दी लाएंगे। तो ऐसा बिल्कुल मत सोचे कि आपके कमेंट इग्नोर हुए हैं, ठीक है, वो होपफुली नेक्स्ट वीडियो हम वही अपलोड करेंगे। ये थोड़ा ज़्यादा ज़रूरी था क्योंकि हर दिन बीतता जा रहा था, तो I thought कि ये पहले कर देते हैं, फिर आगे चीज़ें हम लोग करते हैं। तो देखिए, हमारे पास अगर आपको पता हो कि हमारे आपको अगर बायोलॉजी का सिलेबस एक बार हम आपको दिखा देते हैं। सबसे पहली चीज़, अगर आप कभी भी प्लानिंग बना रहे हो, ठीक है, इस वीडियो में हम आपको एक तो बताने वाले हैं कि हाँ क्या प्लानिंग है, एट द सेम टाइम कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जिसकी वजह से आप बाकी सब्जेक्ट की भी प्लानिंग थोड़ी बेटर तरीके से कर पाओगे और आप उसे फॉलो कर पाओगे। तो सबसे पहली चीज़ जो स्टेप वन होनी चाहिए एनी प्लानिंग की, आपके हाथ में आपका सिलेबस होना चाहिए, उसकी बुकलेट होनी चाहिए। प्लीज़ डू नॉट टेक ऐसा सॉफ्ट कॉपी नहीं, एकदम प्रिंट आउट निकलवा लो दो चार रुपए की, वो बहुत हेल्प करेगी, ट्रस्ट में बहुत हेल्प करेगी, ठीक है। हमारे पास अगर हम बायो की बात करें तो हमारे पास एक रिप्रोडक्शन यूनिट आ जाता है जो कि 16 मार्क का है, जेनेटिक्स एंड इवोल्यूशन जो कि 20 मार्क्स का, देखो ये मेजर यूनिट तुम्हारी, ये 20 नंबर बहुत मैटर करते हैं। और आपके पास बायोलॉजी, बायोलॉजी ह्यूमन वेलफेयर हो गया हमारा, बायोटेक हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, ठीक है। इतनी आपके पास यूनिट है। इसमें हमारे पास है तीन चैप्टर, इसमें हमारे पास है तीन चैप्टर, इसमें है दो, इसमें है दो, इसमें है तीन, ये हमारे पास, ये हमारे पास चैप्टर है। लेकिन अगर हम आपको एक बात बताएं तो यहाँ पे देखो दिख रहा है कि 20 मार्क्स, ये यूनिट अगर आप ध्यान से देख लोगे, जेनेटिक्स वाली यूनिट, ठीक है, ये हो गई हमारी 20 मार्क्स की। एंड अंदर अगर आप देख लोगे बायोटेक, ये दो यूनिट अपने आप में 32 मार्क्स की आ रही हैं। मतलब देख रहे हो कहीं ना कहीं आउट ऑफ 70 आपका 50% जो पोर्शन है वो सिर्फ ये दो यूनिट खा के जा रहे हैं, ठीक है, बायोटिक और आपका जेनेटिक्स। और इन दोनों यूनिट को, इन दो यूनिट को बहुत सिंपल सी चाहिए, यू कांट इग्नोर इट, है ना। और इस दोनों यूनिट में इतनी मेहनत लगती है, इतनी मेहनत लगती है कि जितनी आपकी बायो के पूरे पूरे पोर्शन में मेहनत लगती है। और लगनी भी चाहिए, ऑब्वियस सी बात है। अगर आप देखो तुम लोगों को लगता है कि मैम ये 5 चैप्टर में इतना हो रहा है, लेकिन क्योंकि बाकी चैप्टर्स बहुत ज्यादा ईजी हैं और वेटेज भी कम है। लेकिन क्या सिर्फ हम इन्हीं पर फोकस करेंगे? नहीं। अभी आपके लिए ये जो 10 मार्क्स है ये भी बहुत वैल्यू कर रहा है, ये 12 मार्क्स ये भी बहुत वैल्यू कर रहा है। यहाँ पे स्कोर करना, ठीक है, ये है इजी स्कोर करना, इसे स्कोर करना इजी है, ये बहुत इजी है इसे स्कोर करना, ठीक है, इसे तो इग्नोर हमें नहीं करना है। यहां भी स्कोर करना थोड़ा मॉडरेट है, ये स्कोर करना थोड़ा टफ है, ठीक है। यहां पे हमारा क्या आ जाता है, ये भी इजी है। ये दो यूनिट ऐसी है, ये तुम्हारे 12 मार्क्स प्लस 10 मार्क्स, अगर कोई प्री बोर्ड दे रहा है, हम बोल रहे हैं कि ये दो यूनिट तुम आराम से 2 दिन के अंदर खत्म कर सकते हो, इतनी ईजी यूनिट है ये दोनों, ठीक है। तो जिसका भी प्री बोर्ड है ऐसे इजी चैप्टर को उठाओ, अच्छा स्कोर कर लोगे, क्योंकि इसमें सब में मेहनत भी डालोगे, लेकिन पासिंग, जिसको पासिंग मार्क्स करने में बोल रहे हैं इसको प्री बोर्ड्स के लिए छोड़ दो। अगर जिसका जेनेटिक्स नहीं हो रहा है तो मतलब छोड़, मतलब ऐसा नहीं कि कंप्लीटली छोड़ दो, मतलब थोड़ा थोड़ा करो, क्वालिटी वर्क करो, ठीक है। चलो ये तो हो गई हमारी ओवरऑल बात। अब अगर हम जितना, अगर हम बायोलॉजी वाले बच्चों को जानते हैं तो यहाँ पे चाहे जितने भी बच्चे होंगे, हम वो आपको अपने सिलेबस को उठाना है, सिलेबस को उठा के 3 जोन में डिवाइडेड, डिवाइड कर लेना है। हमने क्या बोला, you have to divide your, इसको ट्रैफिक रूल बोलते हैं, जो कि बहुत बेस्ट वर्क करता है। 3 जोन में डिवाइड कर लेना है, और वो 3 जोन हमारे कौन से होने चाहिए, एक होना चाहिए रेड जोन, एक होना चाहिए आपका ग्रीन जोन, अभी हम डिवाइड करके और वीकली करके हम आपको बता रहे हैं, एक हमारा चाहिए येलो जोन, ठीक है। रेड जोन जिसके कॉन्सेप्ट आपको नहीं क्लियर है, जो आपके लिए टफ है, जो आपने एक भी बार नहीं पढ़ा है। ग्रीन जोन जो बहुत इजी है, जस्ट आपको रिवीजन देना है। येलो इज मॉडरेट, ठीक है, ये आपका होना चाहिए रीजन। और अगर आपका ग्रीन जोन जितना ज्यादा है, येलो जोन जितना आपका रेड जोन ज्यादा है, उतना आप खतरे में हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये ऐसे जोन होते हैं जो अगर आपने एक भी बार नहीं पढ़ा है, इसको करने में आपको टाइम लगेगा, वक्त जाएगा और आपके मार्क्स भी डुबाएगा। तो अभी हमें अगर हम थोड़ा सा अगर हम अपने बच्चों को जानते हैं तो होता क्या है, अ, हम चैप्टर वाइज दे दे रहे हैं। चैप्टर वाइज में अगर आपका, अगर हम बोल दें तो जेनेटिक्स तो भाई सबकी principle of inheritance and variation, ये सबका रेड जोन में होता है, ठीक है, ये, ये हम बता दे रहे हैं। नहीं रेड जोन में होगा तो भी ये हमें पता होगा कि हमें इस पे अपने को टाइम देना है, ठीक है। तो एक बार के लिए चलो हम आ जाते हैं, आज की थोड़ी वीडियो लंबी हो जाएगी बट कोई गम नहीं है, ठीक है। ये हर किसी का रेड जोन होगा, आई एम वेरी श्योर, इवोल्यूशन शायद कुछ बच्चों को लर्न होगा, लेकिन फिर भी हम इसको रेड जोन में ही डाल दे रहे हैं। हम एक देखो, हमें एक अच्छा एक डिस्क्लेमर यहाँ पे है, हम एक एवरेज मतलब ऑडियंस को लेके चल रहे हैं, 90% ऑडियंस को लेके हम ये एक टाइम टेबल आपके लिए बना रहे हैं, ठीक है। इसमें से बहुत सारे बच्चों को जिसमें पर्सनल लेवल पे जेनेटिक्स बहुत स्ट्रांग होगा, बहुत सारे होंगे। सो पॉइंट ये है कि हम मैक्सिमम को कवर करना चाह रहे हैं, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से इंपॉर्टेंट चीज़ें पिक कर लेना, ठीक है। सेकेंड हमारे पास आ जाते हैं कि बायोटिक प्रिंसिपल, ये एक आपका रेड जोन आ जाता है, ठीक है। और अगर हम इसमें आ जाएं, ये सबका येलो, ये दोनों चैप्टर आपके येलो जोन में आ जाएंगे मैक्सिमम में। ये रिप्रोडक्टिव हेल्थ, ये ग्रीन जोन हर किसी का होना चाहिए, ठीक है। ह्यूमन रिप्रोडक्शन एसआरपीएफ में I believe only post fertilization आपका जो है ह्यूमन रिप्रोडक्शन में भी और आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में भी जो पोस्ट फर्टिलाइजेशन होता है दिस स्टेज, सिर्फ वही आपका रेड जोन होता है। जैसे मेंस्ट्रुअल साइकिल के ग्राफ वाले क्वेश्चंस आप नहीं कर पा रहे हो, या फिर सीड वाला पोर्शन नहीं कर पा रहे हो, या फिर पार्चुरेशन लैक्टेशन वाले जो हार्मोन है आप वहाँ पे फंस रहे हो कहीं ना कहीं कि आपके स्पर्म जाके फ्यूजन कैसे कर रहे हैं, वो एक्रोसोमल वाला। तो मतलब कुछ यहाँ पे टॉपिक वाइज आप सिर्फ आपके लिए डिफिकल्टी होती है। देखो कोई चैप्टर कोई आपको रेड जोन में नहीं डालना, बस हमारे पास टाइम कम है तो हम चैप्टर वाइज जा रहे हैं, बाकी आप टॉपिक वाइज रेड जोन और वो ग्रीन जोन कर दो, ठीक है। उसके बाद अगर हम आ जाएं H S D, H S D भी येलो जोन में जाएगी। स्टार्टिंग वाला तो इजी है, लास्ट में सिर्फ तुम्हारा लर्निंग है। माइक्रोब्स फॉर श्योर ये ग्रीन जोन है, ठीक है। बायोटिक एप्लीकेशन सबके लिए बहुत आसान होगा, सिर्फ जिसने बायोटिक प्रिंसिपल नहीं पढ़ा होगा उसके लिए टफ होगा, बाकी ये बहुत इजी चैप्टर है, सिर्फ यूनिट में आता है, इस वजह से तुम लोग को टफ लगता है। ये आई थिंक आइदर तुम लोग के लिए ग्रीन होगा या येलो होगा। अगर हम इसमें आ जाएं तो ये पूरा पोर्शन तुम्हारा ग्रीन जोन में होना चाहिए, ठीक है। नहीं भी है तो ये बहुत ईजिली तुम ला सकते हो, ठीक है। अब हमने क्या ये green zone, red zone, white zone, ये हमने तो सारा कर दिया। अब इस वजह से आता है, देखिए हम अगर आपको बोल दें आपका 45 डेज आपके पास है, 45 डेज अगर हमारे पास है तो 45 डेज में एक चीज़ तो बेटा अपने दिमाग में क्लियर कर लो, कैसे 45 डेज है, क्योंकि आज हमारे पास हो गया है 19-20 तारीख है, 10 दिन यहाँ बचे हुए हैं, 30 दिन वहाँ बचे हुए हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है 5 दिन जनवरी में ले सकते हो या 10 दिन ले सकते हो, ठीक है। 45 डेज का टारगेट बेटा आप बनाओगे ना तब जाके वो 50 दिन में कंप्लीट होगा, पहली चीज़ तो ये जान लो। और, और एकदम लास्ट मोमेंट तक बनाओगे 50 क्या वो 55 दिन में जाएगा, तो 10 डेज का तो अपने आप रखो। और बाकी तुम्हारा लास्ट जैन में तुम्हारे प्रैक्टिकल ले लो, उसके बाद तुम्हारी तो कहाँ तक है प्रैक्टिकल जैन के स्टार्ट वीक में स्टार्ट हो जाना है थोड़ा बहुत, या प्रैक्टिकल अगर, अगर आपने प्रैक्टिकल में जो डेज बिताए हैं मतलब 45 दिन, दिन से ज़्यादा आपको मिलना नहीं, इतना जान लो। प्रैक्टिकल है, फाइल है, स्कूल है, तुम्हारी सर दर्द है, तबीयत खराब है, स्ट्रेस है, किसी किसी दिन आप लो फील करोगे, एकदम पढ़ने का मन नहीं करेगा, इससे ज़्यादा वक्त नहीं मिलना। अगर आपको लग रहा है कि अरे मैम 45 डेज क्यों काउंट की है, तो पहली गलती आपकी वही है कि आप अपने टाइम को ज़्यादा मत रखो, रिड्यूस करके रखो। 45 डेज में आपको इतना चीज़ देखो, सबसे पहली चीज़ कि आपको ये इसका ना सब्सटीट्यूट नहीं है, घबराओ नहीं, ये सब देखने में बहुत ज़्यादा लगता है, बाकी है बहुत आसान, ठीक है। देखिए आपको लेक्चर एनसीईआरटी करना ही पड़ेगा, एमसीक्यू आपको करना ही पड़ेगा, पीवाईक्यूज आपको करना पड़ेगा, रिवीजन आपको करना पड़ेगा, सैंपल पर सोल्यूशन आपको करना पड़ेगा, हर एक चैप्टर का इसका कोई स्केप नहीं है, ठीक है। अब हम आपको बोल रहे हैं कि 45 डेज में सबसे पहला जो आपका टारगेट होना चाहिए कि 15 डेज के अंदर बायोलॉजी का सिलेबस तो खत्म करो।
है ना। कोशिश करो कि अच्छा देखो हम अगेन फिर से बता रहे हैं, आप 15 दिन मानोगे ना 20 दिन लगेगा, 20 दिन से पहले नहीं होगा, बट 15 दिन ले सकते हो। क्यों? अगर यही सेम आप अदर सब्जेक्ट के साथ करो, 15-20 दिन के अंदर पूरा खत्म करो। फिर आपके पास जो आपका 15 से 20 डेज, 15 से 20 डेज में ये हो जाएगा, और फिर हमारे पास 25 टू 30 डेज को छोड़ दो, ये छोड़ दो किसके लिए, ये छोड़ दो रिवीजन के लिए, सैंपल पेपर के लिए, मतलब यहां पे आप अपनी गलतियां सुधारते हो और टाइम मैनेजमेंट यहां से सीखते हो आप, ठीक है। अब आता है कि चलो ठीक है मैम, इतना यहां तक कहीं ना कहीं सारे बच्चे पहुंच जाते हैं कि हाँ यही काम करना है। अच्छा एक और बात है, अगर आप किसी टीचर के साथ अगर आप सिलेबस कंप्लीट कर रहे हो, टीचर के साथ रिवीजन कर रहे हो, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। टीचर के साथ अगर आप कर रहे हो तो टीचर्स क्या करते हैं, बहुत अच्छे से बैलेंस करते हैं और आपकी कंटिन्यूटी बनी रहती है। तो वहाँ पे अगर आप पूरे अगर 40 दिन भी ले रहे हो रिवीजन के तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप पैरेलली कर रहे हो, तो रिवीजन क्लासेस रिवीजन क्लासेस आप सब कर रहे हो, तो वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं है। जैसे अगर हमारी बैचेस भी चल रही हैं, अगर हम एक बात बताएं um, कि क्या चल रही हैं कि हाँ एक दिन वन शॉट कराएं, दूसरे दिन पीवाईक्यूज, जिसको करना है वो तो ज्वाइन कर सकता है आप लोग, ठीक हो। अच्छा इसको हम पहले एक बार बता दें कि ये देखिए हमारी एक बैच है, कहाँ गई मेरी बैच, ये मेरी बैच है अशोका के बैच की Crash Course है, 5000 इसका प्राइस है, ठीक है। यहाँ पे हम एक दिन वन शॉट करा रहे हैं और दूसरे दिन हम क्या करा रहे हैं, उसी का कॉन्सेप्ट शीट बनवा के फिर पीवाईक्यूज करा रहे हैं। तो ये तो हम मार्च तक चलाएंगे इस बैच को, इसमें तुम्हारा रिवीजन और हर चीज़ें साथ में चल रही होगी, वो भी एक बार आपको सिलेबस तब भी हम 10 दिन के अंदर करा देंगे और वन शॉट हम रिकमेंड कर ही देते हैं इस बैच के लिए भी, ठीक है। देखो चाहे कोई कितने भी अच्छे पोजीशन पे हो, लेकिन एक बार के लिए अगर आपके अगर आप अगर आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी है, साल भर अपने सिलेबस पढ़ लिया, फिर भी एक बार टारगेट रखो कि हाँ हमें 15 दिन के अंदर बायोलॉजी खत्म करनी है, एक बार दोबारा से, चाहे आप हज़ार बार पढ़ चुके हो, चाहे आपको ये पता है कि हाँ मैम आगे कराने वाली है, सर आगे कराने वाले हैं, फिर भी एक बार के लिए ये बेसिक रखो, क्योंकि आपको बहुत सारी क्लैरिटी मिलेगी इससे। हाँ तो हमने क्या बोला कि 15 से 20 दिन आपका इसमें जाएगा, इसमें जाएगा। अब आता है सवाल कि अब यूजुअली बच्चे क्या करते हैं, यूजुअली ये करते हैं कि अगर उनको 15 से 20 दिन का टाइम दिया गया तो वो देखते हैं कि अरे यार 13 चैप्टर, एक काम करते हैं, एक एक दिन, एक एक दिन, एक एक दिन, एक एक दिन हम एक एक चैप्टर कर लेते हैं। बट what will happen, शायद आपने सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट उठाया, छुट्टी मारी, शायद कर ले जाओ, ठीक है, बहुत फटाफट करोगे आप, उसके क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाओगे, फिर भूल जाओगे। लेकिन अगर जिस दिन आपने principle of inheritance and variation, molecular base of inheritance उठा लिया, उस दिन सिर्फ आपका ये चीज होगा, आपके बाकी सब्जेक्ट के धज्जियां उड़ जाएंगी, ठीक है, और ये चैप्टर भी ढंग से नहीं होंगे। तो एक चीज को एकदम ध्यान से सुनो, जो आपके रेड जोन वाले चैप्टर हैं, रेड जोन का मतलब है कि आपकी क्वालिटी गंदी है, है ना, मतलब कि इसमें क्वालिटी तो आपकी बहुत पुअर है, आपकी क्वांटिटी ऑफ कोर्स पुअर है, ठीक है। तो आपको इसको करना क्या है, जो भी रेड जोन वाले चैप्टर है उसके लिए नंबर ऑफ डेज ज्यादा डालने हैं। सपोज कि अगर हम वीक 1 का एक प्लान बना रहे हैं, वीक 1 में आप एक काम करो, आप इकोसिस्टम का एक चैप्टर उठा लो, इकोसिस्टम का एक ऑर्गेनिज्म एंड पॉपुलेशन उठा लो, ऑर्गेनिजम्स एंड पॉपुलेशन, बेसिकली तीन चैप्टर ले लो आप इकोलॉजी के, तीन दिन हो गए, है ना। एट द सेम टाइम आप एक चैप्टर उठा सकते हो माइक्रोब्स, चार चैप्टर हो गए। एट द सेम टाइम आप एक चैप्टर उठा सकते हो इसके साथ में, अ, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, रिप्रोडक्टिव हेल्थ, है ना। ये तुम्हारे ऐसे होने चाहिए कि ये तुम्हारा Monday Tuesday Wednesday, Monday Tuesday Wednesday, suppose Sunday शुरू हो रहा है, ये तुम्हारा थर्सडे, ये तुम्हारा फ्राइडे, ये तुम्हारा हो गया, ठीक है। अब हमारे पांच चैप्टर हो गए। अब इसी में आप क्या करोगे, इसी वीक में आप सिर्फ एक चैप्टर रेड जोन का टारगेट करोगे। वो क्या होगा तुम्हारा, principle of inheritance and variation. इसको तुम हर दिन पढ़ोगे, यू विल गिव होल, आपका सिक्स डेज पूरा का पूरा जाएगा इसमें। टॉपिक वाइज इसको करोगे आप, है ना। इसको आप सिर्फ एक घंटे दोगे, वन आवर, ठीक है, इसको आप सिर्फ एक घंटे दोगे, तुम्हारे छह दिन ऐसे बीतेंगे। अब होगा क्या, फायदा क्या होगा, अगर तुम principle of inheritance and variation अगर आप एक दिन में कर डालोगे, भूलने के चांसेस बहुत जल्दी होंगे। अगर आप सिर्फ एक घंटे दो, एक घंटे क्या डेढ़ घंटे दे दो अगर आपके पास टाइम है। अब इसमें क्या करो, इसमें आप लेक्चर देखो, उसी दिन उस टॉपिक की एनसीईआरटी पढ़ो, उसी दिन इस टॉपिक के कम से कम बीस एमसीक्यू सॉल्व करो, ठीक है। ये एक बार करके देखो, principle of inheritance and variation red zone वाले जो भी चैप्टर होते हैं, आप लोग की सबसे बड़ी गलती ये होती है कि आप एक दिन बैठ के चार घंटे के वन शॉट देख लेते हो, फिर भूलते हो। अगर आप अगर दिल पे हाथ रख के सोचो कि पिछले साल के अंदर आपके हाफ ईयरली आए होंगे, आपके प्री बोर्ड्स आए होंगे, आपने कितनी बार ये किया होगा कि आप पूरा पूरा लेक्चर देख रहे हो and again after month you are realising अरे यार यू एट एट जीरो। उसका रीजन ये है कि आप जिस दिन पढ़ते हो उस दिन आपको चीजें सम-, समझी होती हैं, लेक्चर की टीचर की बात याद होती है, शायद एग्जाम में आप ठीक ठाक भी कर लेते हो, भूल, भूल जाते हो। वही सेम चीज होगा अगर आप ये पंद्रह दिन में स्पीड अप करके आप चैप्टर्स को कंप्लीट करोगे, पता है मार्च में आपको लगेगा you are again at zero. तो ये एक गलती मत करो, जो भी आपके क्वालिटी चैप्टर्स हैं उनको एक दिन में मत खत्म करो, है ना। लेकिन अगर हम नॉर्मली आप लोग क्या करते हो, अगर इसमें आप सात दिन लगा रहे हो तो कहीं ना कहीं आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। तो इसके साथ में पैरेलली आप क्वालिटी को इन्हांस, देखो हमने क्या बोला कि you have to manage quantity and quality. तो इससे क्या होगा, at the end of the week आपके हाथ में तीन दो पांच एक छह चैप्टर अगर आप कर लोगे, सिक्स चैप्टर्स आपके एक हफ्ते में हो जाएंगे। और क्या चाहिए? और इस, इसके अंदर आपका क्या होगा, देखो ये बहुत ईजी है। अगर इकोलॉजी में अगर माइक्रोब्स को तुम उठा रहे हो, माइक्रोब्स का एक one shot one hours forty minutes का, रिप्रोडक्टिव हेल्थ का one shot one hour thirty minutes, ऐसे से ये पूरे चैप्टर एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे में खत्म है। तो इसका तो तुम आराम से वन शॉट उठा ही सकते हो भाई, इसका वन शॉट उठाओ और जाके इसके एमसीक्यू सॉल्व करो या फिर एनसीईआरटी रीड करो, दोनों में से कुछ भी करो।
ऐसे ही करके सेकेंड वीक में आपको क्या करना है, सेकेंड वीक में और सेवेंथ डे, सेवेंथ डे आपको क्या करना है, जो भी टॉपिक आपको लग रहा है कि अच्छा सपोज आपने मंडे को ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन पढ़ लिया, अब ट्यूसडे को अगर आप बायोडाइवर्सिटी पढ़ने जा रहे हो तो ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन की नोट्स एक बार पढ़ के तब सेकेंड चैप्टर में जाओगे, पांच मिनट लगेगा। या फिर सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट अपनी नोट्स पे लिखो, उसको रिवाइज करके तब जाना होगा। क्या, फ्राइडे तक आप माइक्रोब्स जो चैप्टर आपने यहाँ पढ़ा, यहाँ पे सपोज आपने ऑर्गेनिज्म पढ़ा है तो फ्राइडे तक आप उस चैप्टर के नोट्स छह बार पढ़ लोगे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे पैरेलल रिवीजन हो जाता है। At the same thing you have to do with this chapter principle of inheritance and variation, कि सपोज आपने एक दिन मेंडेलियन जेनेटिक्स पढ़ी, सेकंड डे आपको स्टार्ट करना है इनकम्प्लीट डोमिनेंस, तो आप पहले पुराना रिवाइज करो, इंपॉर्टेंट पॉइंट एटलीस्ट रिवाइज करो। जैसे लेक्चर को उठाओ, वन शॉट को उठाओ, जो भी हम बार बार बोल रहे हैं कि नहीं ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखो, इसको याद रखो, अक्सर टीचर बोलते हैं, बस उनको लिख लो हिंदी इंग्लिश में, ठीक है। या फिर जो कल आपने क्वेश्चंस गलत किए थे उसको दोबारा सॉल्व करो। ऐसी फिजिक्स में करो कि जो आपने गलत किए हैं उसको सेकंड डे सॉल्व करके फिर आप आगे बढ़ो। यही एक तरीका होता है। देखो बहुत ज्यादा क्वांटिटी के चक्कर में मत भागो, क्वांटिटी आप इजी चैप्टर्स के साथ मैनेज करो, क्वालिटी आप इन चैप्टर्स के साथ मैनेज करो। And same you have to do for the second week. Second week में आपको मॉलिक्यूलर बेस ऑफ इनहेरिटेंस उठा लेना है, थर्ड वीक में आपको डिफिकल्ट वाले में इवोल्यूशन उठा लेना है, फोर्थ वीक में आपको बायोटेक एंड प्रिंसिपल उठा लेना है, ठीक है। That is how you will complete. और आपका क्या होगा, पंद्रह से बीस दिन के अंदर आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, आपके एमसीक्यूज हो जाएंगे। अब आता है कि मैम हम करेंगे कहाँ से, बहुत आसान है बेटा, सारे वन शॉट, सारे वन शॉट चैनल पे अवेलेबल हैं, है ना, पीवाईक्यू चैनल पे अवेलेबल हैं। At the same time MCQ तो मेरी प्रोफाइल पे भरे पड़े हैं, एमसीक्यू फ्री में मेरी प्रोफाइल पे भरे पड़े हैं। आप आओ चैप्टर्स करो, जैसे अगर जिसका भी जेनेटिक्स कर रहे हो, मैंने जेनेटिक्स अभी बच्चों को मैंने कराया है, ये देखो अभी हमने एक हज़ार क्वेश्चन की सीरीज करा रहे हैं, अगर तुम अपने आप से कर रहे हो भी टोटली फ्री है, तुम इसको स्कैन करके दो घंटे का हम सेशन कराते हैं, ठीक है, जिस दिन, और इसके साथ क्या होता है दो घंटे के टारगेट है, बट कभी एक घंटे चालीस मिनट पैंतालीस मिनट ऐसे होता है, ठीक है। तो इसमें हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं, छोटी छोटी चीज़ें हम आपको सिखा रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व कैसे करने हैं, ठीक है, और आपको हम उसके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी लिखवा रहे हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, कोड, कोड लगा लो, निकिता लाइव लगा लो, स्कैन करो, अपने आप आ जाओ। तो देखो कंटेंट आपके पास भरपूर है, ठीक है, एक पीवाईक्यू उसकी बुक ले लो, ऐसे ही कर लो। At the same time, oh boy बहुत लेंदी वीडियो हो गई। एट द सेम टाइम बेटा अगर आपको जो है एक हमारे एक ऑल इंडिया मॉक टेस्ट भी चल रहा है, आप अपनी इंडिया लेवल पे प्रिपरेशन भी देख सकते हो, ठीक है। और Telegram पे नोट्स और डीपीपी या क्लास के रिमाइंडर्स आते रहते हैं, Telegram ज्वाइन करना। ट्वेंटी थर्ड को है, इसको हम थोड़ा आप लोग को दिखा देते हैं। ट्वेंटी थर्ड को जो हमारा Subscription, क्या बोल रहे हैं, Subscription है ट्वेंटी थर्ड, इसको कैसे बंद करते हैं, हाँ ये देखो, ये हमारा शाम में एक डायग्राम सीरीज भी चल रही है, इससे भी तुम्हारा रिवीजन होता जाएगा। अभी आज, आज रात में नौ, नौ चालीस पे ही है। ये देखो किसी भी वीडियो को डिस्क्रिप्शन पे जाओगे ऐसे तुम्हें मिल जाएगा all India mock test, you will open it, ये यहीं पे तुम नंबर डालोगे तो अपने आप तुम दे दोगे। इसके थ्रू आपको बेटा मिलने वाला है कि आप इंडिया लेवल पे हो कहाँ पे, ठीक है, थोड़ी औकात पता चलेगी इन शॉर्ट। और फ्री है, और इसमें गिफ्ट्स भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, गूगल मिनी मिलने वाले, स्कॉलरशिप मिलने वाले, NEET वगैरह तुम्हें जेई वगैरह के, ठीक है, बहुत सारी नाइन्टी मिनट से सब कुछ है, तो इसको तो मत मिस करो, टोटली फ्री है बच्चों ये, ठीक है। तो इसको ज्वाइन करो, टाटा बाय बाय। एंड ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ कमेंट करना, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, जितना भी कर सको। हम और भी धमाकेदार वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। And thank you so much. आप लोग के कमेंट्स हम पढ़ते रहते हैं वीडियोस पे, बहुत बहुत प्यारे होते हैं। So thank you.